Hello everyone, welcome again to Ramanujan school of studies zero to infinity. Properties of triangle में अभी हम लोग एग्जाम्पल 27 कर रहे हैं। आज हम लोग करेंगे लेक्चर 11 जिसमें क्वेश्चन नंबर 6 से क्वेश्चन नंबर 10 तक करेंगे। ऐसा लोनी का, का जो प्रॉब्लम है वो कर रहे हैं हम लोग, और क्वेश्चन जो है ना आगे पीछे हो सकता है बुक में और यहाँ पे, तो प्लीज आप उसे मैच कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं स्टार्ट करूं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कंटेंट को पूरा देखें। कंटेंट को पूरा आप लोग नहीं देखते हैं, कंटेंट को पूरा देखें जिससे कि आपको अच्छा से अंडरस्टैंडिंग हो स-, हो सके। इससे पहले हम लोगों ने 10 लेक्चर ऑलरेडी अपलोड कर दिया, जिसमें कुछ एग्जाम्पल्स के क्वेश्चंस किए गए हैं, कुछ थ्योरी वाला पार्ट है, राइट। तो उन सब वीडियो को भी आप लोग देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, तो इससे क्या होगा कि मुझे और भी अच्छा अच्छा वीडियो बनाने में मतलब इंस्पिरेशन मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, अ, क्वेश्चन नंबर 6, और, अ, ये सब क्वेश्चन जो है ना बहुत ही प्यारा प्यारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। So A square in any triangle, जब भी किसी ट्रायंगल की अगर बात करता है ना तो सिंपल सा आपके दिमाग में फीड हो जाना चाहिए कि जितने भी आइडेंटिटीज वाले फॉर्मूले हैं जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने करवा दिया है, ठीक है, जो जैसे sum of all angle is equal to zero, इसको ध्यान में रखना है, मेन तो ये है, बाकी आइडेंटिटीज वाले फॉर्मूले तो होने ही है। So A square plus B square is equal to, uh, plus C square is equal to twice of, uh, B C cos A plus C A cos B plus A B cos C, इसे प्रूव करना है। अब देखिए बच्चों, क्या ये राइट हैंड, uh, हैंड साइड में अगर हम लोग इसको ओपन करें कि टू बी सी कॉस ए हो जाएगा, ठीक है, ध्यान से देखेंगे। So two B C cos A, okay. अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग, अ, कोसाइन फॉर्मूला को एक बार फिर से लिखना चाहते हैं। यहाँ पे cos A is equal to क्या होता है, B square plus C square minus A square divide by twice of B C. तो आपको दिख गया होगा twice of B C cos A, ये क्या हो जाएगा हमारा B square plus C square minus A square. So twice of B C cos A is nothing, so this is, इसको अलग रेड से लिखते हैं, B square plus C square minus A square, okay. Similarly twice of C A cos B, तो यहां पे क्या आ जाएगा कॉस बी में, सो यहां पे ए था तो माइनस में ए आया, सो यहां पे आ जाएगा हमारा ए स्क्वायर, बी माइनस में आ जाएगा A square plus C square minus B square, cyclic function में चलेगा। Similarly twice of A B cos C, twice of A B cos C, so this is equal to <clears throat> अब सी माइनस में आ जाएगा, साइक्लिक में चलेगा, तो B square plus A square या A square plus B square minus C square, order कुछ भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें।
अब क्या करना है, इसको ऐड करना है। चलिए जी इसको ऐड करते हैं। अगर इसको ऐड करेंगे तो यही आ जाएगा, आ, ये वाला टोटल पार्ट आ जाएगा, टू कॉमन ले लेंगे, so we have twice of B C cos A plus C A cos B plus A B cos C, यही आ गया। एल एच एस वाला, ये आर एच एस वाला पार्ट आ गया, ये आर एच एस वाला पार्ट है। अब इधर ऐड करेंगे, ध्यान से देखेंगे, <clears throat> एक माइनस ए स्क्वायर से एक प्लस ए स्क्वायर जीरो, एक माइनस बी स्क्वायर से एक प्लस बी स्क्वायर जीरो, एक माइनस सी स्क्वायर से एक plus C square zero. So बच क्या गया हमारे पास, बच जाएगा A square plus B square plus C square, A square plus B square plus C square. यही हमारे पास L H S left hand side था और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। हो गया प्रूव, बहुत इजी सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन भी यही है, इसी टाइप का क्वेश्चन है। थोड़ा सा इस क्वेश्चन को देखेंगे। सो कोसाइन फॉर्मूला इसमें लगाने की कोशिश करते हैं। In any triangle A B C prove that A square minus या माइनस बी स्क्वायर है प्लस सी स्क्वायर। सो इसको अगर हम लोग लिखना चाहें A square plus C square minus B square, अब ये कॉस बी के न्यूमरेटर वाला पार्ट है तो डिनोमिनेटर को मैं अपने मन से डाल सकता हूँ ट्वाइस ऑफ ए सी डाल दिया, तो ये क्या बन जाएगा कॉस बी। क्योंकि हमने डिवाइड किया ट्वाइस ऑफ ए सी से, सो ट्वाइस ऑफ ए सी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, हमने कर दिया। मल्टीप्लाई बाई टेन बी है, सो टेन बी को हम लोग एज सच लिख सकते हैं यहाँ पे टेन बी। अब क्या कर सकते हैं, सो अगर आप इस पार्ट को देखेंगे, यहां से यहां वाले पार्ट को, ये बेसिकली कॉस बी है, cos B is equal to A square plus B square, A square plus C square minus B square divide by twice of A C, so this is cos B और कॉस बी, और यहाँ पे ये टेन बी है, टेन सी नहीं है, सो वी कैन राइट इसको टेन बी कर लेते हैं, ठीक है। टेन बी को क्या लिख सकते हैं हम लोग, sine B divide by cos B into twice of A C. So cos B and cos B cancel out. So अब देखिए A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C. So इसका रेशियो हम लोग मान लेते हैं के वन बाई के। कभी हम लोग के मानते हैं, कभी वन बाई, एक रेशियो होता है। अब इसलिए मानते हैं ना कि साइन का एक सिंपल सा कैलकुलेशन है, मल्टीप्लिकेशन में आ जाए। So we can write here sine A is equal to क्या हो जाएगा, के इंटू ए, साइन बी को भी हम लोग लिख सकते हैं के इंटू बी, और साइन सी को भी हम लोग लिख सकते हैं के इंटू सी। ये साइन वाला फॉर्मूला हो गया। सो यहाँ पे हमें हमारे पास क्या sine B, so sine B को लिख सकते हैं K into B, so we have K into B into twice of A C. So twice of K ले लेते हैं एक साथ और बच जाएगा A into B into C. यही हो गया हमारा एल एच एस, ठीक है।
अब चलते हैं आरएचएस वाले पार्ट में, ठीक है। तो आरएचएस वाले पार्ट में अगर हम लोग करना चाहें, so this is a square plus b square minus c square twice of divide by twice of a b multiply by twice of a b multiply by यहां पे हमारे पास आ जाएगा टेन सी। सो सिमिलरली ये वाला पोर्शन जो है हमारा बन जाएगा cos c into tan c को लिख सकते हैं sine c divide by cos c into twice of a b, cos c cos c cancel हो गया, साइन सी को a into k, sorry c into k लिख सकते हैं, c into k into twice of a b, so two k into a b c. तो यहाँ पे एल एच एस भी वही आ रहा है, यहाँ पे आर एच एस भी यही आ रहा है। So L H S is equal to R H S और ये हमारा प्रूफ हो गया। देखिए कितना प्यारा सा, देखिए देखने में कितना टफ क्वेश्चन लग रहा है बहुत, लेकिन बहुत इजी क्वेश्चन है। कोसाइन फॉर्मूला यहाँ पे यूज किया गया। चलिए आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन है कि in any triangle proof ABC, proof that C square is equal to A minus B का whole square into cos square C by two plus A plus B का whole square into sine square C by two. चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। सो देखिए यहाँ पे आर एच एस लेंगे। So R H S can be written as A plus B, A minus B का whole square, so A square plus B square minus C square. ध्यान से देखेंगे इनटू कॉस स्क्वायर सी को हम लोग इसी तरह लिखते हैं cos square C by two plus A square plus open कर दिया B square plus twice of A B into sine square C by two. अब बच्चों देखिए ये वाला पार्ट ए प्लस बी का होल स्क्वायर इंटू, इसको लिख सकते हैं। देखिए क्यों ऐसा करेंगे, क्योंकि यहाँ भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर है और यहाँ पे सी स्क्वायर में क्यों लिख दे, A B A twice of A B होगा, ट्वाइस ऑफ ए बी, ठीक है। सो यहाँ पे ए प्लस बी का स्क्वायर है, यहाँ पे भी ए प्लस बी का स्क्वायर है, मल्टीप्लीकेशन में cos square C by two है, मल्टीप्लीकेशन में sine square C by two है। सो इसको पहले ओपन करके लिखते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। A square plus B square into cos square C by two minus twice of A B into cos square C by two plus A square plus B square into sine square C by two plus twice of A B, ठीक है, sine square c by two. अब आप देखिए ध्यान से, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ठीक है, इस दोनों में a square plus b square common है, हमने कॉमन ले लिया, बचेगा क्या, cos square c by two plus sine square c by two. अब देखिए एंगल सेम है तो यहाँ पे आइडेंटिटीज हम लोग कर लेंगे in any triangle, sine square c by two, मतलब अगर ये एंगल कुछ भी होगा, मान ले ए मान लेते हैं, यहाँ पे ए नहीं मानेंगे, मान लेते हैं कि अल्फा है, तो ये c by two is equal to alpha हो जाएगा, तो sine square alpha plus cos square alpha, तो ये आइडेंटिटीज क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। अब आ, यहाँ से देखिए इसमें ट्वाइस ऑफ ए बी ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, इसमें से अगर हम लोग minus twice of a b common लेते हैं तो बचेगा क्या, cos square c by two minus sine square c by two. I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। So cos square c by two minus sine square c by two. So ये वाला पार्ट हो गया one, so we can write here a square plus b square minus twice of a b, और ये जो है कॉस स्क्वायर, देखिए कॉस टू ए क्या होता है, cos two a, cos two a होता है two cos square a minus one, या फिर कॉस स्क्वायर ए, ठीक है, माइनस साइन स्क्वायर ए। तो यहाँ पे अगर ये अल्फा है तो cos square alpha minus sine square alpha, ये क्या हो जाएगा हमारा कॉस टू अल्फा, मतलब ये हमारा कॉस टू अल्फा, तो यहाँ एंगल सी बाई टू है तो दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो यहाँ ये आ जाएगा cos twice of into c by two, तो कॉस सी हो गया, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। So we have a square plus b square minus twice of a b, अब ये आ गया कॉस सी, कॉस सी क्या होता है, कॉस सी हो जाएगा a square plus b square minus c square divide by how much, twice of a b, ठीक है। फॉर्मूला हम लोगों ने लगा लिया। अब इस ट्वाइस ऑफ ए बी से ये ट्वाइस ऑफ ए बी कट जाएगा, बचेगा क्या हमारे पास, a square plus b square minus a square minus b square और minus minus plus c square, minus a square plus a square zero, minus b square plus b square zero और सी स्क्वायर, तो ये बच गया हमारा सी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हम देखते हैं कि ये हमारा एल एच एस, जब हम आर एच एस से चले थे तो हम एल एच एस पे आ गए, ठीक है। सो ये हमारा प्रूफ हो गया। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था ये, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेट ए मिनट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in any triangle ABC we have to prove that A sine B minus C plus B sine C minus A plus C sine A minus B is equal to zero. जब भी आपको इस तरह का साइक्लिक में आए ना, तो सिर्फ एक ही टर्म को हम लोग यूज करेंगे और इस टर्म को मतलब सॉल्व करेंगे, बाकी इसी के पैटर्न पे दूसरे टर्म को लिखेंगे। So can we write A sine, uh, B minus C, B minus C as see here, uh, A that is K into sine A into sine B minus C. Yes, we can write like this because क्यों? क्योंकि A over sine A is equal to 1 over K, so sine A is equal to हम लोग लिख सकते हैं A is equal to, या इसको K मान लें, इस कांस्टेंट को K मान लेते हैं, तो यहाँ से A is equal to, uh, sin A into A is equal to क्या हो जाएगा, K sin A, K sin A is equal to A। तो इस चीज को हम लोगों ने यूज किया। अब यहाँ पे देखिए क्या कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे A है और यहाँ पे B minus C है। हमारे पास ट्रायंगल में एक प्रॉपर्टीज होता है जो कि मैं बार-बार बोलता हूँ, A plus B plus C is equal to pi. So A can be written as pi minus B plus C. और अगर हम लोग दोनों तरफ साइन ले लें तो sine A is equal to sine pi minus B plus C. अब sine pi minus theta is equal to sine theta, so sine B plus C. ये सब चीजें ना आपके दिमाग में होना चाहिए, मैं बार-बार यहाँ पे बता रहा हूं। So we can write here k sine A can be written as sine B plus C into sine B minus C. Okay, अब <clears throat> यहां पे देखिए हमारे पास एक और फॉर्मूला है जो कि शायद मैंने नहीं बताया है, आप यहां पे लिख लीजिए। अगर हमारे पास साइन ए प्लस बी है, ठीक है, इसको साइन ए माइनस बी से कंपाउंड फॉर्मूला वाला साइन ए प्लस बी को लिख सकते हैं sine A into cos B plus cos A into sine B, similarly sine A minus B को, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा जो बन के आता है ना, वो बन के आता है sine square A minus sine square B. So directly हम लोग इस चीज को, इस मल्टीप्लीकेशन को लिख सकते हैं k into sine square B, wait a minute, डायरेक्ट लिख सकते हैं, ये डिलीट हो गया है, कोई बात नहीं, आप वीडियो में होगा। So we can write here A sine B minus C, so this is equal to K into sine square B minus sine square C. ये किसका हो गया, A sine B minus C का। Similarly B sine C minus A को हम लिख सकते हैं K into sine square C minus sine square A, और C sine A minus B को लिख सकते हैं K into sine square A minus sine square B. अब टास्क क्या है, इस तीनों को जोड़ना। चलो जी जोड़ लेते हैं। सो जोड़ेंगे तो ये एल एच एस इसको मान लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक एक्स लिखेंगे नहीं, यहाँ पे सिर्फ मान लेते हैं ये चीज आ गया एक्स। सो के कॉमन है, के कॉमन ले लेंगे। अब ध्यान से देखेंगे साइन स्क्वायर बी प्लस में साइन स्क्वायर बी माइनस में, साइन स्क्वायर सी प्लस में साइन स्क्वायर सी माइनस में, साइन स्क्वायर ए प्लस में साइन स्क्वायर ए माइनस में, ये सारे ऐड होकर क्या हो जाएंगे, zero. So K into zero is equal to zero. तो जो एल एच एस था जिसे हमने एक्स माना था वो R H S L, R H X that is zero के बराबर हो गया। तो ये प्रूफ हो गया। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था ये वाला। <clears throat> ओके, अब एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, और इस क्वेश्चन को आई थिंक ये देखिए ये तीन चीज है, यहाँ पे मैं हिंट दे देता हूं। So A sine B minus C divide by B square minus C square is equal to B sine C minus A divide by C square minus A square is equal to C sine A minus B into divide by A square minus B square. इस तीनों रेशियो को प्रूफ करना है। ये आपका होमवर्क आप खुद से करें इस क्वेश्चन को, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। यहाँ पे ए, ए को साइन, साइन वाला फॉर्मूला यूज करना जैसा कि अभी हमने बताया। उसके बाद, आ, B square minus C square को अगेन साइन वाला फॉर्मूला यूज करके आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन आगे बढ़ाना होगा जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे किया था, ठीक है। इस पूरे ये वाला जो क्वेश्चन है कुछ इसी तरह का, देखिए A sine B minus C है ना, और यहाँ पे भी A sine B minus C, divide में क्या है B square minus C square है, तो डिवाइड वाले वाले पार्ट में हमें साइन वाला फॉर्मूला यूज करना है, साइन वाला, ठीक है। और तीनों के लिए अलग अलग यूज करेंगे तो तीनों का रेशियो क्या आ जाएगा, सेम हो जाएगा। तो आपके लिए ये होमवर्क है, आप प्लीज इस होमवर्क को कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें स्नैप करके दे सकते हैं, ठीक है, फोटो खींच के भेज सकते हैं। अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे पूछ भी सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज देखिए, यहाँ पे मैं ना ट्रिक व्रिक की बात नहीं करूंगा हमेशा, चाहे वो फिजिक्स का लेक्चर हो, चाहे केमिस्ट्री का हो, चाहे मैथमेटिक्स का हो, चाहे एमबीए का हो, यूपीएससी का, कोई भी पेपर में मैं लेक्चर बनाता हूँ उसमें कोई ट्रिक की बात नहीं करूँगा, सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट की बात करूंगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप वीडियो को देख सकते हैं, अगर अच्छा नहीं लगता तो कोई बात नहीं, आप आ, निकल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लेकिन ट्रिक मैं यूज़ नहीं करूंगा क्योंकि ट्रिक मुझे पसंद नहीं है, थोड़ा सा भी इ, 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 इतना सा भी पसंद नहीं है। ट्रिक में क्या होता है कि अगर आप हर एक क्वेश्चन के लिए अलग अलग ट्रिक आपको याद करना पड़ेगा, बहुत ही ट्रिमेंडस, मतलब बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाला वर्क है ये। तो ट्रिक के पीछे अगर आप लोग नहीं भागे तो बहुत अच्छा है, क्योंकि कॉन्सेप्ट ही है जो कि आपको रियल कंपटीशन आपको निकलवा सकता है अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, आशा है। और thanks for watching till end, have a nice day, जय हिंद।